बात है एक बहुत ही पवित्र कारे की शुरुवात हो रही है आधनी कमरपाजी जिस बात का जिकर कर रहे थे कि सरस्वती नदी का जिकर बेदू में भी बेदूं के साथ साथ में इतिहास में भी उन्हें के बावजूद वो नदी जमीन पर नहीं दिखी इसकी कई वज़ा रही होंगी लेकिन आज भी सरस्वती नदी जो है वो उसका महत्व और उस महत्व के साथ साथ में जब भी हम किसी पवित्र काम की शुरुआत करते हैं मंत्रो चारण होते हैं तो उसमें अगर हमारे नॉर्दन इंडिया की अगर बात कहूं में उसमें तीन नदीयों का जिकर सदैब होता है गंगा यमुना सरस्वती और इस बात को लेकर के आज ये एतिहासिक पल है जब जिस सरस्वती को हम जमीन पर नहीं देख पा रहे हैं जिसकी बजहाएं यहां पर मुझसे पहले जो प्रेजेंटेशन के माद्यों से बहुत सारी बताई गई एक पवित्तर प्रयास है ये आदनिय मनोहलाज जी की ओर से जो प्रस्ताब हमारे सामने रखा गया और हम उसमें शामिल हो करके मिल करके उस दिशा में करने की कोशिश कर रहे हैं इस प्रयास को ताकि ये सरस्वती नदी जमीन पर दिखे और इसके अस्तित्तों को जहां हमारे आज से पहले रिशी मुन्यों ने सुविकार किया आज से पहले इतिहास के हिस्सों ने सुविकार किया और आने वाली जैनरेशन आने वाली पीड़ी भी इसको सुविकार करे उस दिश्टी से ये बहुत महत्तपून कारे करमाज कही है अगर हम बेदू में बेदू का जिकर करें ठीक कहा जो प्रेजेंटेशन है हमारे स्मक्ष यहां पर प्रस्तूत कीगी उसमें बेदू में सत्तर से ज़्यादा बार सर्श्वती नदी का जिकर हुआ है और सर्श्वती वंदन के साथ आज भी हम जो भी कारिक्रम जो भी शुरू करना होता है उस कारिक्रम की शुरुआत करते हैं और ऐसे में मुझे लगता है कि सबसे बड़ी बात तो यह हमारे लिए जब इस काम को आगे बढ़ाने की बात आई सही मायने में सच कह रहा हूं कि मैंने भी बहुत ज़्यादा इस बात को लेकर कि कभी सोचा नहीं था नोलाल जी से कभी मिलना होता था इन्हेंने मुझे कहा कि आपके यहां पर एक हमारे यहां और आपके इस इसमें हर्याण और हिमाचल के इलाके के साथ एक स्थान है आदी बद्री और मैं बहुत ज़्यादा इस नाम से परिचित नहीं था जब इन्हों जिकर किया मैंने हांग की मैंने का थोड़ा बहुत सुना है लेकिन ज़्यादा मुझे जानकारी नहीं है तब इन्होंने पूरा उसका इतिहास जो है से शुरू किया हमारे समक्ष बोलना मुझे मालूं नहीं था कि इनने मंस्त्र प्यास किया है एक जात्रा यहां पर जो आ इस सारे काम के लिए किसी बक्ट शरू हुईती शायर मुझे याद नहीं किस बक्ट शरू हुई थी लेकिन 1987 नाइटिनаєटिसेवन इनीस यस अस्तासी तिम्य जिसमें आपने लंबी उसमें डॉक्टर विश्णू वाकन कर जो एक विश्षे शग्य दल के रोप में आदी वद्री से कच्छ तक एक मेहने के शोध यात्रा पर गए थी वो और उस दरान जो आप भी उसके उस यात्रा के हिस्से के सहयोगी बने हैं और इस यात्रा में उस्वक्त जो है मांनियाय रशनलाजी जैन भी आपके शुष्ष्ष में सात जुड़े और सब लोगू ने आप लोगु ने इस सारी चीज को लेकर कि उस वक्त बहुत गंभीता से चिंतन किया मंतन किया कि कभी अगर आपके मन में शायद मुझे लगता कि ये भाव सदैव रहा होगा कि कभी अगर आपसर मिला तो इसको सार्थक करने की एक पहल हमको करनी चाहिए एक प्रयास करना चाहिए तो आज मैं समझता हूँ कि उस दिशा में ये एक पहल और एक प्रयास जो है सफ़ता पूर्व का आगे बढ़ रही है इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई ज़ता हूँ आदनिय प्रधान मंत्री निरंदर मोदी जी का सदैब इस बात के लिए प्रत्रत रहता है कि नदियों को योडने की बात और नए कॉंसेप्ट के साथ नए चीज़ों को लेकर कि वो हमेशा सदैब बात करते हुए अपनी अपनी जो काम की शैले उनकी है काम करने का तरीका उसको आगे बढ़ाते लेते हैं और उन्ने तीन अपरहल दोजार चौदा को कुरुक शेतर में एक कारेकरम में संबोधित करते हुए इस बात को कहा था सर्सवती नदी का जिकर और उसका महत्तर उस पर उन्ने उस वक्त बात कही थी और उन्ने जो कहा था उसका मेरे सामने म नदी नाला बन गई है देश की हरित करांती का नेतित तो जिसने किया था जहां कभी पानी की किल्ड़त नहीं होती थी आज यहां का किसान पानी के लिए तरस रहा है ये आदनिय पधान मंतिर जी ने दो हाजार चौदा को आपके हर्यान के ही यहां पर कुरुक शेतर में आ एक और जिकर किया था 2018 में पधान मंतिर जी जब दिल्ली में भारतिय पुरातत तो सर्वेक्षिन के ने भवन का जब उद्गाटन कर दे थे तब भी उन्होंने सरस्वती का जिकर किया था और उन्हें कहा था कि कुछ लोग तो सरस्वती के अस्तित्तों को नकारते थे मगर स्पेस टेक्नोलोजी नया रास्ता दिखा रही है तो आदमी पधान मंतिर जी के दिमाग में भी इस बात को ले करके यह सरस्वती का अस्तित्तो को पूरण रूप से साकार करना उस दिशें में प्रयतिन किया जाएं प्रयास किया जाएं यह भाव उनकी बातु से आदनी मनुहुलार कर्टा जी के प्रयासुन से हम इस पुन्य के कारे में जो सरस्वति नदी को पुनर जीवित करने के लिए एक प्रयास हो रहा है उसमें हिमाचल और हर्याना दोनु मिलकर के उसमें आगे बढ़कर के काम कर रहे हैं यह हमारे लिए प्रसंता का विश्य है मुझे इस बात के लेकर के भी प्रसंता है कि बहुत सारी योजना आप अपने हर्याने में बना ही रहे हैं अभी आते आते मुझे से मजा कर रहे थे कि आपका हिमाचल प्रदेश में जो है वो जो पानी वहां तो रुखता नहीं है तो हम हर्याने वाले प्रतन कर रहे हैं कि आपका पानी हम कहीं रोकें और उसका उप्योग ठीक प्रकार से हो और सही माइने में यह हकीकत भी है पानी पाड़ू पर बारिश पाड़ू पर होती है बर्पाड़ू पर पड़ती है और उसके बाद नदी नालूं का वहां से वहां से शुरुवात होती है और आखिरकार वो पानी बहते बहते आगे चला जाता है और हिमाचल के हिस्से में बहुत जादा ने रहता है हर्याना को भी बिलता है पिंजाब को भी बिलता है तो इस तरह से मैं समझता हूँ कि अच्छा प्रतन एक प्रयास है हिमाचल के पानी को रोकने का भी और जिसे हिम माचल के लोगों को भी बहुत बड़ा लाब होगा और मैं ये समझता हूँ निश्चित रूप से जब ये परियोजना बन करके त्यार होगी आने वाले सुमय में तो इसे प्रेटर्ट की दिश्टी से भी जो हमारा इलाका है जो माचल परदेश का इस दैम के साथ जो जिसमें थोड़ा एरिया जो हमारा समर्ज हो रहा है जहां वो इसकी जील बनेगी डैम बनेगा जब वो बन करके त्यार होगा तो प्रेटर्ट की दिश्टी से भी मैं समझता हूँ कि उस इलाके का एक बहुत बड़ा जो है वो उधार होगा उसमें बहुत अच्छा एक यह जरूर कहना चाहता हूँ कि जहां हर्याना में आपने आगामी योजना के मताबिक जो हिसके लिए बहुत सारी चीज़ें आगे प्लैन की हैं जिसका प्रेजेंटेशन में यहां पर जिक्र हो रहा था वो तो आपका रिकारक शेतर है उसमें आपको निशीत रूप से कि इसके जो मूल भाव में अगर हम याएं तो उसमें जो महत्व कून है कि सरस्वती जो सही माइने में जिसका जिक्र यहां कवर पाजी ने किया कि यह दिखनी चाहिए और दिखकर के इसका जो महत्व है उस महत्व को हम साकार कर सकें उस दिशा में हमको जो प्रेतन करने है उसका ही मुझे लगता कि बहुत ज्यादा महत्व है और आने वाले सुबह में जेनरेशन के लिए बियाने वाले पीड़ी के लिए भी ये बहुत महत्वपुन वीशेफ होगा और इसमे मैं देख रहा था जहाँ जहां एक और जहां आदिवदरी बांद परियोजना से सरस्वती नदी फिर बहुतिक स्वरूप में आकर हमारा कल्यान कर पाएगी वहीं बांद का निर्मान शुरू होने से रोजगार के अफसर स्रीजित होंगे तथा पीने वसंचाई के लिए भी प्रचूर मातर में पानी उपलब्ध होगा हिमाचल और हर्याना अपने जहां सरस्वती हैरिटेज प्रेटन प्रोजेक्ट विक्सित कर सकेंगे इससे प्रेटन में भी बडोत्री होगी और जिससे क्षेत्र के क्षेत्र भी विक्सित होगा और स्थानी लोगों के आर्थिकी भी मजबूत होगी और हमारे लिए तो एक तरह से इस बात को मैं कहूं कि एक पंद्दो काज वाली बात है यह और जहां तक हिमाचल अपदेश के इसमें मैं देख रहा हूं कि बहुत जादा उसमें जो है मारी जमीन इसमें ज हो जह वो संब्र नहीं हो पार हो रही है थोड़ा ही इसमें इसमें इलाका जा रहा है उसमें और लगबग जो जमीन के जो मालिक है तो उनकी संख्य भी बहुत ज़्यादा नहीं है किसी है कुल मिलाकर के लेकिन उनके लिए जो मौाउजे की बेवस्ता उसके लिए सारी बातों को लेकर कि हमने तैय किया कि उनको मदद जिस रूप में की जा सकती है वो हम करेंगे और एचपी पीसियल के माध्यम से इस प्रोजेक्ट का निर्मान होगा आज M.O.U. साइन हुआ है और आने वले समय में मैं उम्मीद करता हूँ कि बहुत जल्दी यह सारी जो हमारी आप्चारिकता हैं जो किलिरेंसीज हैं वो पूरण होने के बाद बहुत जल्दी इसका हम शियला नियास करके जो है काम की शुरुआत करेंगे और एक सार्थक प्रियास उस दिशा में करने के बाद हमें भी बहुत बड़े एक संतोश होगा कि हम मिल करके हिमाचल और हर्याना ने मिल करके सर्स्वती उन्रवजार के लिए जो प्रियास किये हैं उसका आने बले पीडियों को भी उसका लाब मिल सके इस दिशा में ये प्रहतन हैं मैं आज के इस कारिकरम में विशेश तोर से आदनी मुनौला जी को एक बार फिर से बढ़ाई देता हूं और इन्होंने ये इनिशेटिव अपने स्थर पर बहुत जब भी मेरा मिलना होता थ तो हमेशा इसी बात को ले करके कहते थी ये करना ही गया और इसमें कर इस काम को करने से बहुत लाब मिलेगा हर्याना को भी मिलेगा हर्याना को लाब मिलने के साथ साथ में हिमाचल को भी नुकसान नहीं होने देंगी और उसके साथ हिमाचल को भी लाब होगा और सबसे एक बार फिर से आप सब का वे धन्यवाद करता हूं यहां उपस्तित हुए और आदर निमनोहला जी का मिशेशत और से आप हर व्यक्त करता हूं कि आपने एक सार्थत प्रयासुस दिशा में जो किया है यह सदैव एक इतिहास का हिस्सा रहेगा इतनी बात कहते हुए बहुत- नमस्कार जाइजिन जाइजिन